जय हिंद, जय Bharat and welcome to DEF Talks. This is Aadi Achint. पिछले कुछ दिनों में किसी तरह के नैरेटिव अटैक्स भारत के ऊपर चल रहे हैं। हमको इनके बारे में पूरी चीजें पता है, हम काफी हद तक इस चैनल के ऊपर काफी डिस्कस करते रहते हैं, लेकिन इन नैरेटिव्स को थोड़ा सा बाहर निकल के थोड़ा सा ऊपर से देखें तो मुझे दिखता है कि कहीं ना कहीं आ, कुछ ना कुछ हो रहा है भारत के अंदर। कहीं ना कहीं एक बदलती हुई एक आशा दिख रही है मुझे, जिसके बारे में मैं थोड़ी आपके साथ बात करना चाहता हूँ। अब देखिए, इलेक्शन के टाइम से जाएंगे कि सब एक तरह से सारे लोग ट्रिगर्ड थे कि भाई ये फॉरेन इंटरफेरेंस हुई है भारत के इलेक्शंस के अंदर, काफी हद तक पूरा सोशल मीडिया को कंट्रोल किया गया, काफी कुछ किया गया, नैरेटिव चलाए गए, कई भारतीयों को बहलाया फुसलाया गया, जो भी उन जो भी उनके हित में नहीं था उनसे कराया गया। और यहाँ पर आप देखें कि जो भी पूरी तरह से एक जो फेक नैरेटिव चलाए गए वो कहीं ना कहीं कुछ हद तक सक्सेसफुल भी हुए, जहां पर आपको इसका इम्पैक्ट आपको इलेक्शन पे भी दिखा। तो एक ट्रिगर था ही, नेशनलिस्ट काफी गुस्सा है कि यार ये क्या हो रहा है, ऊपर से गवर्नमेंट के साथ एक्सपेक्टेशंस हैं कि भाई इसको सबको सुधारो, इस सबको ठीक करो और जितने लोग हैं उनको जरा आप डंडे मार मार के सीधा करो, विच इज एब्सोल्युटली फेयर. ऊपर से आती हैं पाकिस्तानी गेम्स, जम्मू के अंदर टेरर अटैक्स होने शुरू हो जाते हैं, ये हो जाता है, तो एज इट इज एक और जो गुस्सा वैसे ही था वो गुस्सा और तेज हो जाता है। ठीक है, भारत के प्रति, भारत को बचाने के लिए, भारत के लिए, भारत के लिए काम करने की कुछ ना कुछ एक आग और उठती है कि यार ये क्या है, इन पाकिस्तानियों की जिनकी अपनी जिंदगी खराब है, जिनका अपना सर्वाइवल रेट खराब है, उस वो हमारे को अभी तंग करना शुरू करेंगे और वो भी इन जगहों के अंदर सिक्योरिटी फोर्सेस को लॉसेस होते हैं तो उससे ऑब्वियसली बहुत जोर से झटके लगते हैं। ठीक है, एंड आजकल हर कोई ये पर्सनली लेता है, which is a very very good thing. ठीक है, उसके बाद देखिए शेख हसीना का कमेंट आता है कि साहब ये कुकी लैंड का एक नैरेटिव चल रहा है। ठीक है, ये पहले भी आया था, उसके बाद उन्होंने रीइंफोर्स करके बोला कि ये कुकी लैंड, कुकी लैंड। मणिपुर में वैसी गड़बड़ चल रही है तो एक कहीं ना कहीं वो भी रेजोनेट होता है, यार ये क्या हो रहा है। ठीक है, यहाँ पर ये चल रहा है, यहाँ पर ये खालिस्तान का चल रहा है, कश्मीर का ये चल रहा है, ऊपर से ये मणिपुर का चल रहा है, अब बांग्लादेश का ये, बांग्लादेश की प्रेसिडेंट क्या बोल रही हैं, ये प्राइम मिनिस्टर क्या बोल रही हैं ये। उसके बाद से देखिए आपके अंदर कास्ट का नैरेटिव, ये नैरेटिव, वो नैरेटिव, तो भारत के ऊपर एक बेसिकली भारत की एक जो स्ट्रक्चर है उसके ऊपर back to back, back to back, back to back attacks आ रहे हैं। आग कहीं ना कहीं लगी हुई है। ठीक है, तो जो भी देखिए अगर आप एक एक चीज देखें कि ये हमको पता ही था कुछ ना कुछ तो ऑब्वियसली इलेक्शन के बाद होगा। अब ये एक जुट नहीं हो रहा है, ठीक है, बट ये इधर उधर इधर उधर इधर उधर हर जगह हो रहा है। सो जो एक क्राइसिस पॉइंट पे हम लोग बात कर रहे थे कि ये आएगा भारत और हमको इससे लड़ना पड़ेगा, मेरे हिसाब से वो ऑलरेडी यहाँ पर है।
उसके बाद शुरू होते हैं बांग्लादेश के प्रोटेस्ट, ठीक है, गहरा राज्य घुसा होता है अंदर। अब गहरा राज्य के घुसने के बारे में देखिए, पूरा जो एक रिजीम चेंज ऑपरेशन किया जाता है वहां पर, शेख हसीना भाग के भारत आती हैं और पीछे से उसके बाद हिंदुओं पे अटैक्स और हिंदुओं का लिटरली जेनोसाइड होना वहां पर शुरू हो जाता है। अब ये होता है तो ऑब्वियसली जो गुस्सा था वो और आगे हो जाता है और हिंदू भारत के खड़े होके बोलते हैं भाई ये क्या है, all eyes on Hindus of Bangladesh, government के ऊपर प्रेशर डालते हैं, दुनिया के ऊपर प्रेशर डालते हैं। As a matter of fact भारतीय लोग, गवर्नमेंट ने तो जो बोला बोला, जो उनके स्टेटमेंट्स थे वो स्टेटमेंट्स थे, जो फ्रंट में बोले हैं, जो बैक एंड में डिप्लोमेसी चल रही है वो तो अलग ही है, लेकिन भारतीय लोगों ने जो आवाज उठाई, ना जब कि भारत में पूरे दुनिया के अंदर भारतीय लोगों ने जो आवाज उठाई, उससे कहीं ना कहीं पूरी दुनिया में एक प्रेशर बना है। इतना प्रेशर बना है कि अमेरिकन यू नो पॉलिटिशियंस आके स्टेटमेंट्स दे रहे हैं। स्टेट डिपार्टमेंट ने हिंदूज के बारे में तो कुछ बोला नहीं, लेकिन अभी तक आपको पता ही है स्टेट डिपार्टमेंट किस तरफ बहता है। यूके के पार्लियामेंट में कुछ चीजें बात हुई, ऑस्ट्रेलिया के पार्लियामेंटेरियंस कई बोल रहे हैं, भारत में कितने मिनिस्टर्स मंत्री ये लोग बोल रहे हैं, और बाकी इन सबको छोड़ दीजिए, भारतीयों ने बिल्कुल भी चुप नहीं रखा है। And that is the point that I want to talk to you about. भारतीयों ने अपनी आवाज उठाई है, अपना एक नैरेटिव बनाया है और इस नैरेटिव को सुपर अग्रेसिव करके दुनिया के सामने रखा है। जितनी भी सच्चाई है यहाँ पर उसके बारे में रखा है। हमारी गवर्नमेंट ने बात करा, एक स्टेटमेंट दिया कि हमने बांग्लादेश के अंदर एक इंटरनेशनल फॉरेन इंटरफेरेंस देखी है, लेकिन यहाँ पर भारतीयों ने आगे आके बोला कि ये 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 कर रहे हैं, ये लोग हैं, इन्होंने ये करा है, ये लोग हैं, इन लोगों ने ये करा है, और इसके बारे में काफी सारे शोज हमने करे भी हैं और मैंने पूरी डिटेल में बताया कौन लोग हैं, क्या है, किस तरह से ये पूरा ऑपरेशन खेला गया। सो, कहीं ना कहीं एक जो भारत का रिस्पॉन्स था was a very very aggressive response, and this to credit to the Bharatiyas. Government का जो रिस्पॉन्स है मैं उसके बारे में बात नहीं कर रहा हूं, मैं बात कर रहा हूं आपकी, मैं बात कर रहा हूं हमारी, जिस तरह से हम लोग बोलते हैं, दुनिया को रिस्पॉन्ड करना पड़ा हमारी आवाज पे, ठीक है। यहां तक कि ये जो फेक गवर्नमेंट बिठा रखी है बांग्लादेश के अंदर, उस तक को अपोलोजाइज करना पड़ा अपने हिंदू सिटीजन्स को। इसका मतलब ये नहीं है कि वहां पर जेनोसाइड और जो भी टेढ़ी मेढ़ी चीजें हैं, जो भी मारकाट चल रही है, वो बंद हो गया, उसका मतलब ये नहीं है। लेकिन उसका मतलब ये है कि भारतीयों की आवाज की वजह से उनको तक अपना सिर झुकाना पड़ा। उसके बाद आता है हिंडनबर्ग। हिंडनबर्ग आता है सैटरडे रात को। हमारी जो ऑपोजिशन है वो एक डेढ़ घंटे के अंदर जवाब ही दे देती है। एक्चुअली एक घंटे से अंदर में, जब तक हमने पेपर नहीं पढ़ा था तब तक इन लोगों ने जवाब जो वो भी दे के खत्म कर दिया था। तो ये भी एक गेम हुई पूरी तरह से। सैटरडे रात को संडे दिन में गवर्नमेंट की तरफ से तो जितनी भी गवर्नमेंट की एजेंसीज हैं सबने अपने लेटर्स दिए, स्टेटमेंट्स दिए, ये दिए, वो दिए, all that was aggressive on the government's part. But यहाँ पर भारतीयों को देखिए, भारतीय खुद लड़े।
हिंडनबर्ग को साइड करा, एक पूरा नैरेटिव बनाया गया। अब ये कौन बना रहा है, क्या बना रहा है, इसके बारे में कभी और बात करेंगे, लेकिन कोई तो है जो पूरा एक नैरेटिव शेप कर रहा है, which is very very good. और जो भी ये कर रहे हैं डैम गुड, अच्छा है। और एक जो भारतीय सेंस बाहर निकला है इसके अंदर, जहां पर भारतीय लोगों ने बोला कि साहब उम, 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 आप हमारी स्टॉक मार्केट में ये गेम नहीं खेलेंगे, we will not accept it. And उसका जवाब मिला मंडे मॉर्निंग को, जब स्टॉक मार्केट खुली, पहले तो थोड़ा सा नीचे गिरी, फिर ऊपर गई, अस्सी हजार टच करी, फिर स्टेबलाइज होके वो एक पचास साठ पॉइंट नीचे कुछ। तो बेसिकली एक फ्लैट रिस्पॉन्स रहा, कुछ भी नहीं। अडानी को हल्का सा कुछ थोड़ा सा, मतलब बोलते हैं ना, हल्का सा थोड़ा सा कुछ थोड़ा सा इंपैक्ट था। आई थिंक एक दो दिन में वो पूरा भी खत्म हो जाएगा। तो it was not a major attack. इसका भी रिस्पॉन्स जो भारतीयों की तरफ से रहा was a hard response, and दुनिया को again had to sit back and take notice, ये क्या हुआ। दूसरा चीज अगर आप देखें, ये जो अटैक्स ऑन इकोनॉमी है, ये तो हमको दिखता ही है। आपने कई इस, इस चीज में कई भारत, भारत के अंदर लोगों को ये अपना एक, एक तरह से एंटी भारत नजरिया दिख, दिखाने पे मजबूर कर दिया। यहां पर यूनिटी काम आई फिर से। इसका गेम क्या था कि आपको बांग्लादेश में जो, जो प्रोग्राम चल रहा है हिंदूज के अगेंस्ट, उससे आपकी जरा ध्यान हटाए, वो हटानी। अब वापस फिर से शुरू हो गए लोग, भाई हिंदुओं को बचाओ, हिंदुओं को ये करो वो करो, एंड राइटली सो। उसके बाद होता है इंसिडेंट बंगाल में, जहां पर गुस्सा और आगे जा रहा है। और भारत की अगर आप रिस्पॉन्स अगर देखें, we are not ready to take any nonsense any more. ठीक है, तो गवर्नमेंट का जो प्रेशर बांग्लादेश पे बन रहा है, वो जो डिप्लोमेसी में बन रहा है, जो बैक, बैक चैनल में बात चल रही है, यहाँ तक कि उस गवर्नमेंट की स्टेटमेंट्स भी, बांग्लादेश की स्टेटमेंट्स आ रखी हैं, नहीं नहीं जी, अगर शेख हसीना आपके पास है हमको कोई प्रॉब्लम नहीं है, ये वो। पहले तो बड़ा नहीं नहीं you can't keep her there, this that, Mohammad Yunus ने बोला। अब जाके थोड़ा उनको थोड़ी रियलिटी अकल आ रही है, क्योंकि यहाँ पर से भी दो तीन चीजें हुई हैं। यहाँ पर से थोड़ा खाना लेट जाना शुरू हो गया है, जो बॉर्डर्स क्रॉसिंग है थोड़ा सा यहाँ पर धीरे कर दिया गया है। दूसरा, बीएसएफ और फोर्सेस हमारी पूरी तरह से, कोस्ट गार्ड अग्रेसिव पेट्रोलिंग कर रही है। तीसरा, एक जो इलेक्ट्रिसिटी एग्रीमेंट थी, भारत ने बोला यार we will look into that, क्योंकि मेरे हमको लगता नहीं है कि बांग्लादेश नेपाल से जो इलेक्ट्रिसिटी भारत के थ्रू जा पाएगी बांग्लादेश की तरफ, हमें लगता नहीं है कि बांग्लादेश उसके पैसे दे पाएगा, तो हम इलेक्ट्रिसिटी नहीं भेजेंगे और ये इलेक्ट्रिसिटी हम ही यूज कर लेंगे। तो ये एक रीलुक आ रहा है। तो ये बेसिकली क्या है, these are teasers that you sending Bangladesh. और इसी तरह के टीजर्स आपने मालदीव्स को भेजे थे, जहां पर मालदीव्स की वही मुइज्जू जो इंडिया आउट कैंपेन करने कर, करते करते आज जयशंकर इन कैंपेन के, के लिए वहां पर खड़ा हुआ था। इलेक्ट्रिकल एग्रीमेंट मैंने आपको बताया, उसके बाद गारमेंट इंडस्ट्री के ऊपर इनके ऊपर झटका ऑलरेडी लगना शुरू हो गया है, ठीक है। प्लस जो कहीं ना कहीं, एंड मैं कंफर्म नहीं कर सकता भाई, कुछ रूमर्स आ रहे हैं कि भाई आरएसएस एक्शन में आ रही है।
ठीक है, जो गवर्नमेंट की और इनकी मीटिंग हुई है, उसके अंदर कहीं ना कहीं ये भी खबर आ रही है, जो पॉलिटिक्स की बातें हुई हैं वो जो अलग है, मेरे को जो पता चला है कि भाई आरएसएस के साथ भी कुछ काम करने की कोशिश की जा रही है। ये काम क्या है अभी मैं कुछ बोलना नहीं चाहता, बिकॉज कहीं ना कहीं देखिए इसमें बहुत सारी जानें इन्वॉल्व हैं। आप रोज देखते हैं, वीडियोज हैं, ये है। यहाँ पर हमको ये चीज समझना चाहिए कि अगर कुछ भी जो भी एक्शन प्लान है गवर्नमेंट का, अगर उसके बारे में कुछ भी लीक होता है तो आप एक चीज याद करिए, जो हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस हैं जो बॉर्डर्स पे खड़ी हुई हैं इस टाइम पे बांग्लादेश में, उनके ऊपर बहुत ज्यादा प्रेशर आ सकता है, उनके ऊपर लाखों करोड़ों में लोग आके बॉर्डर्स पे खड़े हो सकते हैं। तो anything that needs to be done needs to be done with full planning, full priority and full setup. ये लॉजिस्टिकल नाइटमेयर है, ठीक है, क्योंकि अगर जितने भी लोग आए, खाना पिलाना, मेडिकल्स, ये वो होल लॉट ऑफ थिंग्स, अगर आपका ऐसा कुछ प्लान है तो मेरे को पता नहीं है, बट लॉजिक डिक्टेट्स कि कहीं ना कहीं अगर कुछ करना है उसके बारे में आप बात नहीं करेंगे, क्योंकि अगर आप बात करेंगे तो केओस क्रिएट होगा और वो केओस को हैंडल करना और भी ज्यादा डिफिकल्ट होगा। सो देखेंगे आगे गेम कैसे जाती है और मैं आपको इसके साथ अपडेट करूंगा। बट आखिरी में एक ही चीज बोलूंगा साहब, यहां पर हमने अपनी एकता दिखाई और हमने दिखाया कि भाई जितने मर्जी आप अटैक लगा लो हमारे ऊपर, हमारा जो एक भारत के साथ खड़े होने का एक जो, जो हमारी, हमारा स्टैंड है हमारे देश के लिए, वो नहीं हटेगा, वो नहीं कम होगा। आप जितने मर्जी नैरेटिव अटैक्स कर लीजिए, आप जितने मर्जी जो मर्जी करना है कर लीजिए, भारत को हिलाना मुश्किल है। और ये गवर्नमेंट का जो भी नजरिया है वो मैं उसके बारे में कुछ बोलूंगा नहीं, क्योंकि मैं उनका स्पोक्स पर्सन नहीं हूं। ये सिर्फ मेरी ऑब्जर्वेशन है आपके और मेरे एक्शंस के बारे में। इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा चैनल को। आज दोपहर में मिलेंगे डॉक्टर गीता कोचर से, जो हमको बताएंगी भाई चाइना में क्या हो रहा है, क्योंकि चाइना से कुछ बुरी बुरी खबरें सी आनी शुरू हो गई हैं और कहीं ना कहीं ऐसा भी लग, लग रहा है कि भाई शी जिनपिंग मतलब बाहर ही नहीं निकल रहा है, तो सही कहीं पे, लेकिन बाहर ही नहीं निकल रहा। क्या हो रहा है पता करने की कोशिश करते हैं। एंड रात को हम मिलेंगे पथिकृत जी से, जिसके बारे में हम थोड़ा ग्लोबल Geopolitics, थोड़ा सा लार्जर पर्सपेक्टिव में बात करेंगे। तब तक के लिए आप इस चैनल की तरफ कंट्रीब्यूट कर सकते हैं क्यूआर कोड या फिर PayPal या फिर सुपर स्टिकर, सुपर चैट्स के साथ। मेरे को इजाजत दें। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।